नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट और आप देख रहे हैं Capital TV Bihar. मुख्यमंत्री Nitish Kumar की इफ्तार पार्टी पर जमकर राजनीति हो रही है। जहां पहले सिर्फ Bjp इफ्तार पार्टी का विरोध कर रही थी, वहीं अब कांग्रेस भी इफ्तार पार्टी के विरोध में उतर आई है, जिससे साफ तौर पर महागठबंधन में दरार देखने को मिल रही है। आखिर कांग्रेस क्यों कर रही है सीएम नीतीश की इफ्तार पार्टी का विरोध, देखिए इस रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी है। Bjp बोले या फिर महागठबंधन की सरकार, सब अपनी अपनी तरफ से जनता को लुभाने में लगे हैं। वहीं मुस्लिमों का पवित्र महीना रमजान चल रहा है, ऐसे में मुस्लिम वोटर्स को लुभाने के लिए इफ्तार पार्टी का खूब आयोजन हो रहा है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी इफ्तार पार्टी का आयोजन किया, जिसमें Jdu और आरजेडी समेत महागठबंधन के कई नेता शामिल हुए, लेकिन Bjp ने इफ्तार की दावत से इनकार किया, जिसके चलते इफ्तार पार्टी के बॉयकॉट ने सीएम Nitish Kumar की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। महागठबंधन में शामिल कांग्रेस पार्टी के नेता भी इफ्तार पार्टी का विरोध करने लगे हैं, जिससे सीएम नीतीश के मिशन चौबीस पर ग्रहण लगता दिख रहा है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Azmi Bari ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया और लिखा कि मुसलमानों के जख्म पर मरहम लगाने की जरूरत है, ना कि इफ्तार पार्टी की। साथ ही निमंत्रण कार्ड का फोटो भी डाला है, जिस पर बॉयकॉट की मोहर लगी है। वहीं Azmi Bari ने एक इंटरव्यू में कहा कि मैं मुख्यमंत्री के इफ्तार पार्टी के विरोध करते हुए नहीं गया था। सिर्फ मैं ही नहीं, खानकाहा और देश की बड़ी संस्था इमारत शरिया भी मुख्यमंत्री के इफ्तार पार्टी का विरोध करते हैं। इमरात शरिया से शुक्रवार को कोई भी इफ्तार पार्टी में शामिल नहीं हुए थे। मुख्यमंत्री की इफ्तार पार्टी का विरोध तो Bjp पहले से ही कर रही थी, अब कांग्रेस के नेता भी विरोध में आ गए हैं। ऐसा लगता है कि Bjp ने जो आग सुलगाई थी वो दूर दूर तक फैल रही है और इस आग ने महागठबंधन को भी चपेट में ले लिया है, जिससे सीएम नीतीश का दो हज़ार चौबीस चुनाव का सपना दूर दिख रहा है। ऐसी ही बिहार से जुड़ी ताजा अपडेट्स के लिए देखते रहिए Capital TV Bihar.